श्री माता वैष्णो देवी की यात्रा पर फिलहाल रोक। खास बातचीत। पुराना दरूड़ के पंच प्रभात सिंह मंगली ने श्राइन बोर्ड प्रशासन से लोगों के लिए यात्रा खोलने की अपील की है।
जैसे कि सभी जानते हैं, पिछले कुछ दिनों से जो है माता वैष्णो देवी के यात्रा के लिए तैयारियां की जा रही थी। रास्ते में सोशल डिस्टेंस के सर्कल डाले जा रहे थे, घोड़ों की सैंपलिंग ली जा रही थी, लेकिन इसके बाद भी 8 तारीख को कुछ कारणों के साथ जो है यात्रा पर फिर से रोक लगा दी गई है। इस बीच हमारे साथ खास बातचीत करने के लिए तैयार हैं पुराना दरूड़ के वार्ड नंबर 1 के पंच प्रभात सिंह मंगली जी। जी पंच भी हैं पुराना दरूड़ के और माता के, वैष्णो माता के बारीदार भी हैं। तो इनसे हम जानेंगे कि किस तरह से पिछले 2.5 महीनों में क्या इन्होंने दर्शन किए माता वैष्णो देवी के या नहीं किए, किस तरह से इनको हम बात करने के लिए। जी प्रभात सिंह जी, आपकी बहुत बहुत स्वागत है JK KHABAR NOW में।
देखिए, शुक्रिया रोहित जी। पहले तो मैं जो भी आपके चैनल के माध्यम से मेरी बात सुन रहे हैं या देख रहे हैं, मैं सबको बोलूँगा जय माता दी, क्योंकि यहाँ माता वैष्णो देवी ही है, उनकी वजह से ही, उनकी ही देन है। यहाँ पे जितने भी घर पल रहे हैं या जितने भी लोग हैं यहाँ पे, खासकर ये कटरा की मैं बात करूँगा, बाकी तो सारे पूरे भारत में उनका आशीर्वाद है, लेकिन कटरा में जो देखने को मिल रहा था अभी थोड़े दिन पहले कि जैसे श्राइन बोर्ड की तरफ से पूरी तैयारियां चल रही थी माता वैष्णो देवी के ट्रैक की, और वैष्णो देवी भवन में भी उन्होंने सर्कुलर वगैरह लगाए कि कैसे सोशल डिस्टेंस रख के यात्रा करवाई जाए। तो हमें भी बड़ी उम्मीद थी और अब तो बहुत ऐसे अजीब सा लग रहा है, दिल में बहुत गहरी ठेस पहुंची है, क्योंकि मैं आपको बताऊंगा, मैं हर मंगलवार वैष्णो देवी दर्शनों के लिए जाता था। और आप सोचें कि जो हर मंगलवार वैष्णो देवी जाता है तो उसकी कितनी लगन होगी। मेरे साथ कटरा के लोग भी कुछ जाते थे और मेरे दरूड़ के लोग भी जाते थे। और अब इतनी मतलब के हमें मतलब के प्रॉब्लम हो रहा है। एडमिनिस्ट्रेशन ये एडमिनिस्ट्रेशन ये प्रार्थना करूँगा कि कम से कम ये लोकल लोगों की यात्रा तो इनको ये खोलनी चाहिए, क्योंकि मैं आपको बताऊं कि हम माता के मा, माता के पुजारी हैं। जैसे आपने कहा कि बारीदार, बारीदार क्या होते थे? बारीदार सिर्फ कहने को मतलब कि किसी को पता नहीं चलता कि बारीदार क्या होता है। वहाँ हम पुजारी थे और हमें 86 से वहाँ से निकाला गया, रात को टेक ओवर हुआ, श्राइन बोर्ड ने किया। लेकिन चलो वो बातें थोड़ी चलती रहेंगी अलग ही के टेक ओवर हुआ या जैसे भी, लेकिन हम माता के पुजारी हैं। हमारे बुज़ुर्ग वहाँ पे घर से घी लेके जाते थे और वहाँ जोत जलाते थे, घर से राशन लेके जाते थे, वहाँ खाना बनाते थे। तब यात्रा नहीं होती थी, कच्ची सड़कें होती थी। अब तो इतनी डेवलपमेंट है, लेकिन फिर भी हम दर्शनों के लिए उतावले हैं, दर्शनों के लिए चिंतित हैं कि कम से कम हमें दर्शन हो। और अब ये 3 महीने लगभग होने को हुए हैं कि
मैं यही आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ कि ढाई महीने से ज़्यादा हो गए हैं।
जी जी।
क्या इस बीच आप माता वैष्णो देवी के दर्शनों के लिए गए?
देखिए, जैसे लॉकडाउन, जैसे डिप्टी कमिश्नर यहाँ पे उनके जो आदेश हैं कि लॉकडाउन बगैर बिन काम के आप घर से बाहर ना निकलें, कोई भी मतलब कि अपनी सावधानी बरतें। और ऐसे हमारी वो जो धार वैष्णो देवी, पंचायत पुराना दरूड़ धार वैष्णो देवी, ये वैष्णो देवी उसके एरिए में, दायरे में आता है, लेकिन कभी हम दर्शन करने गए नहीं, क्योंकि हमें यही वो है, पता चला कि वहाँ बड़ी स्ट्रिक्टनेस रखी गई है, किसी को वो जाने नहीं दे रहे हैं। लेकिन हम डीसी मैडम से और श्राइन बोर्ड सीईओ साहब से ये गुजारिश करेंगे, कम से कम लोकल लोगों को तो वहाँ छोड़ा जाए, कटरा के या कोई यहाँ से लोकल कोई भी हैं, उनको कम से कम इजाज़त होनी चाहिए कि वो दर्शन करें, ताकि लोगों को मैसेज पहुँचे कि माता के दर्शनों के लिए कोई ना कोई जा रहा है। और यहाँ कोई ऐसा मतलब कि कोई ऐसा मतलब कि हमारे भवन में कोई केस भी ऐसा है आया नहीं है। माता रानी की इतनी बड़ी कृपा है। बाकी हर डिस्ट्रिक्ट में हम देख रहे हैं कितने कितने केस आ रहे हैं। और ये फर्स्ट जो हमारा ये स्टेशन है, माता रानी की कृपा है, यहाँ कोई ऐसा केस नहीं है और ये एडमिनिस्ट्रेशन को खोलना चाहिए। और जैसे ही हमें पता था कि आज 8 तारीख को यात्रा खुलनी है, और हमने श्राइन बोर्ड से कंफर्म किया तो उन्होंने कहा कोई ऐसा आदेश नहीं है, यात्रा बिल्कुल बंद है। जैसे थोड़े दिन पहले घोड़ों की वहाँ लाइनें लग गई, सोशल डिस्टेंस में सैंपलिंग होना शुरू हो गई, और हमें भी थोड़ी सी मतलब कि मतलब खुशी महसूस होने लगी कि अभी हम माता के दर्शन कर सकेंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। जब आज सुनने को मिला तो ऐसे मतलब कि हम देखते ही रह गए कि हो क्या गया हमारे साथ। और मैं हर ट्यूसडे जाता हूँ, मैं तो यही कहूँगा कि माता के ये दर्शन खोले, हम दर्शन करें। जय माता दी। कि देखो यहाँ लॉकडाउन चल रहा है, कटरा जो है यात्रा पर भी यात्रा पर ही निर्भर करता है। और आप देखें होटल, गेस्ट हाउसेज या जितने भी यहाँ पे ट्रैक पे शॉप्स हैं, सब मतलब के बंद के बंद पड़े हैं। यहाँ कोई मतलब के आमदन नहीं है। और पाँच के छः सौ यहाँ पे होटल गेस्ट हाउसेज हैं और शॉप्स हैं। और ख़ासकर मैं बात करूँ बाणगंगा से ऊपर जो वैष्णो देवी ट्रैक पे दुकानें हैं, वहाँ तो रोहित जी मैं आपके मीडिया के माध्यम से बताना चाहूँगा, वहाँ तो जो दुकानें हैं 24 घंटे चलती थी और वहाँ कभी उनको बंद करने की किसी ने सोची नहीं। और जब अब बंद करने की बारी आई, लॉकडाउन का ऑर्डर हुआ, तो वो तिरपाल जो पॉलीथीन होते हैं उससे बंद की गई। तो जब लॉकडाउन का ऑर्डर हुआ तो रातों रात सारे जितने भी किराएदार थे या जितने भी वो लोग थे वो सारे अपने अपने घरों को चले गए और दुकानें वैसी की वैसी सजी रह गई और वो सारी दुकानें तबाह हो गई हैं। वहाँ जो माल मवेशी घूमते हैं, बंदर हैं, कुत्ते हैं, मतलब कि ये, ये बंदर कुत्तों ने ही पूरी दुकानें तबाह कर दी हैं। और इसके चलते मैंने पहले भी एक बार मीडिया के माध्यम से बोला था एडमिनिस्ट्रेशन को कि ये जो बिजली के बिल आ रहे हैं, ये बिल्कुल अगर दुकानें बंद हैं तो बिल किस चीज़ के, अगर होटल गेस्ट हाउसेज हैं तो बिल किस बात के, होटल अगर टोटल बंद है, बिजली चल ही नहीं रही है, तो फिर बिल किस बात के। तो मैं एडमिनिस्ट्रेशन से ये बिल्कुल मैं स्ट्रिक्टली भी और रिक्वेस्ट भी करूंगा, मैंने रिक्वेस्ट की भी थी कि ये बिल्कुल जाति है, इसको मतलब कि ये नहीं करना चाहिए, आपको सोचना चाहिए। और ख़ासकर डिप्टी कमिश्नर से मैं ये गुजारिश करूंगा और ये बिजली विभाग से कि कम से कम ये जो आप बिल दे रहे हैं, ये आप माफ़ करें। जो 3 महीने जो यात्रा नहीं चली है, यहाँ कोई आउटपुट हुई नहीं है, तो हम बिल कहाँ से देंगे? ये टोटल बंद है।
बहुत बहुत शुक्रिया जानकारी देने के लिए। तो ये आज हमारे साथ खास बातचीत में मौजूद थे पुराना दरूड़ के पंच प्रभात सिंह मंगली जी, जो कि हर मंगलवार को है श्री माता वैष्णो देवी के दर्शनों के लिए जाते थे। तो उनका साफ तौर पे कहना है कि जैसे ये खबर चल रही थी, श्राइन बोर्ड द्वारा कुछ तैयारियां भी की जा रही थी कि 8 तारीख से ये लोकल यात्रा का ट्रायल हो सकता है, लेकिन इसके बाद भी 8 तारीख को यात्रा नहीं छोड़ी गई। तो उसको लेकर कहीं ना कहीं इनका ये कहना है कि हर मंगलवार को जैसे कि जी माता वैष्णो देवी के दर्शनों के लिए जाते थे, इनके साथ और भी लोग जाते थे, कुछ लोकल लोग, तो इन्होंने प्रशासन से एक अपील की है, श्राइन बोर्ड प्रशासन से और जिला प्रशासन से कि कम से कम लोकल जो लोग हैं, लोकल जो यात्रा है, उनके लिए जो है यात्रा कुछ शर्तों के साथ कुछ नियम बनाकर जो है लोकल यात्रा खोली जाए। आप देखते रहिए JK KHABAR NOW, कटरा से रोहित शर्मा की रिपोर्ट।